दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों ममता बनर्जी का प्रधानमंत्री मोदी को चैलेंज, कहा गलत साबित हुए तो कान पकड़कर लगानी होगी सौ बार उठक बैठक। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने प्रधानमंत्री मोदी को लेकर के ऐसा बयान दिया है जिसको लेकर के विवाद खड़ा हो गया है। ममता बनर्जी ने प्रधानमंत्री मोदी कोल माफिया को लेकर के लगाए गए आरोप को सिद्ध करने का चैलेंज दिया है और कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी को लगाए गए आरोप झूठे साबित हुए तो उन्हें कान पकड़ करके सौ बार उठक बैठक लगानी होगी। ममता बनर्जी ने कहा है कि मैं तुम्हें चैलेंज देती हूं, अगर तुम यह साबित कर दो कि हमारे में से कोई कोल माफिया से जुड़ा हुआ है तो मैं आपके सभी बयालीस उम्मीदवारों को वापस लूंगी। अगर तुम झूठ बोल रहे हो तो तुम्हें अपने कान पकड़ करके जनता के सामने सौ बार उठक बैठक करनी होगी। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी ने ममता बनर्जी के नेतृत्व वाली पश्चिम बंगाल सरकार पर आरोप लगाया था कि वह राज्य के कोल खनन क्षेत्र में कोयला माफी को बढ़ावा दे रही है और कोल खनन के क्षेत्र के मजदूरों को उनके मेहनताने से वंचित कर रही है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है यूपी से। लोकसभा चुनाव के छठे चरण में गठबंधन का गणित मजबूत, चौदह में बारह सीटों पर बीजेपी को खतरा। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश में बारह मई को होने वाले अगले चरण के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को महागठबंधन की सबसे कठिन चुनौती का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि चुनावी गणित इस चरण को लेकर के लगभग सभी चौदह सीटों पर समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी पार्टी यानी सपा और बसपा गठबंधन के पक्ष में बैठता है। भाजपा ने 2014 में इस सीटों में से आजमगढ़ को छोड़ करके सभी पर कब्जा जमाया था, लेकिन इस बार इन सभी सीटों का जी-, जीत दर्ज कराने के लिए भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के करिश्मे को असर दिखना होगा, क्योंकि महागठबंधन यहां मजबूत विकेट पर खेल रहा है, कम से कम कागजों पर तो यही प्रतीत होता है। जी हां दोस्तों, फूलपुर में जहां से गठबंधन ने अपने प्रयास की शुरुआत की थी, भाजपा को यहां पहले ही गठबंधन की मजबूती का एहसास हो चुका है। 2018 उपचुनाव में पार्टी को हार का सामना करना पड़ा था। अगर सपा और बसपा उम्मीदवारों को 2014 में मिले वोट को देखें, अगर दोनों पार्टियों के पारंपरिक मतदाताओं ने अपना साथ नहीं छोड़ा और भाजपा संभवतः प्रतापगढ़ को छोड़कर के सभी चौदह सीटों पर हारने की स्थिति में है। भाजपा इस सीटों पर काफी हद तक प्रधानमंत्री मोदी के वोट को अपने पक्ष में करने की शक्ति पर निर्भर है, क्योंकि उसका धुआंधार प्रचार प्रसार पारंपरिक वोट बैंक की सीमाओं को तोड़ने वाला साबित हो सकता है। पांचवा चरण के चुनाव के बाद उत्तर प्रदेश के 80 सीटों में से तिरपन सीटों का उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला ईवीएम में कैद हो चुका है।
आपको बता दें कि आजमगढ़ में अखिलेश यादव का सामना भोजपुरी कलाकार दिनेश लाल यादव यानी निरहुआ से है। इस सीट पर 2014 में मुलायम सिंह यादव ने जीत दर्ज की थी। इस चरण में भाजपा नेता मेनका गांधी भी भाग्य का फैसला होगा। इस बार वो सुल्तानपुर से चुनाव लड़ रही हैं, जहां उनका बेटा वरुण गांधी वहां का मौजूदा सांसद है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, नामदार नौसैनिक बेड़ों का इस्तेमाल मौज करने के लिए करते हैं, लेकिन कामदार आतंक पर हमला करने के लिए करते हैं। जी हां दोस्तों, पूर्व प्रधानमंत्री दिवंगत राजीव गांधी द्वारा परिवार के साथ छुट्टी मनाने के लिए आईएनएस विराट पर जाने के बारे में प्रधानमंत्री मोदी के विचारों से सहमत हुए वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कहा है कि नामदारों ने भारत के नौसैनिक बेड़ों का इस्तेमाल व्यक्तिगत कारणों से किया है, जबकि कामदारों ने इसका इस्तेमाल आतंक पर हमला करने के लिए किया है। अरुण जेटली ने ट्वीट करके कहा है कि कामदार भारत की नौसैनिक की संपत्ति का इस्तेमाल आतंक पर हमला करने के लिए करते हैं, लेकिन नामदार परिवार और अपने ससुराल के लोगों के साथ निजी अवकाश मनाने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। प्रधानमंत्री मोदी अक्सर गांधी परिवार के सदस्यों के लिए नामदार और जो लोग देश के लिए कठिन परिश्रम करते हैं उनके लिए कामदार का इस्तेमाल करते हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने एक रैली में कहा था कि राजीव गांधी के प्रधानमंत्री रहने के दौरान छुट्टी मनाने के लिए जंगी जहाज आईएनएस विराट का इस्तेमाल अपनी निजी टैक्सी के तौर पर करने पर आरोप लगाया था। राजीव गांधी उन्नीस सौ चौरासी से लेकर के उन्नीस सौ नवासी तक देश के प्रधानमंत्री थे। राजीव गांधी की तमिलनाडु के श्री पेरम्बदूर में 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे को हत्या कर दी गई थी। अरुण जेटली ने एक ट्वीट करके कहा है कि कांग्रेस पार्टी जिसमें से राजीव गांधी की हत्या के लिए मुद्रक को जिम्मेदार ठहराया गया था, उससे अब आम चुनाव के दौरान तमिलनाडु में उसी क्षेत्रीय दल के साथ हम हाथ मिला लिया। अरुण जेटली ने कहा है कि दिसंबर 1990 से लेकर के मई उन्नीस सौ इक्यानवे तक जब श्री राजीव गांधी की हत्या हुई, तब केंद्र में कांग्रेस पार्टी के समर्थित चंद्रशेखर सरकार की सत्ताधीन थी। मई उन्नीस सौ इक्यानवे से 2004 तक कांग्रेस ने राजीव गांधी की हत्या के लिए द्रमुक की जिम्मेदार ठहराया, जहां तक कि उसमें सभी आधार पर संयुक्त मोर्चा सरकार में भी समर्थन वापस लिया था। 28 साल बाद आज बेचैन कांग्रेस ने भाजपा के भूमिका ढूंढ ली है। अरुण जेटली ने एक टिप्पणी करने के बाद वरिष्ठ नेता अहमद पटेल ने बयान में जवाब दिया है कि जिन्होंने उन्हें कहा है कि भाजपा समर्थित वीपी सिंह सरकार ने राजीव गांधी को अतिरिक्त सुरक्षा प्रदान करने से मना कर दिया था और भरोसेमंद खुफिया सूचना और बार-बार अनुरोध के बावजूद पूर्व प्रधानमंत्री की सुरक्षा में सिर्फ एक पीओके को रखा गया था। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, सेना में सरकार देगी स्वदेशी पर जोर, सैनिकों की वर्दी खरीदते समय देसी कंपनियों को मिलेगी तरजीह। जी हाँ दोस्तों, रक्षा मंत्रालय ने फैसला किया है कि सेना के लिए खरीदारी करते समय स्वदेशी कंपनियों को ज्यादा मौका दिया जाए। फिलहाल सेना की वर्दी और कुछ खास साजो सामान की खरीदारी में नई नीति अपनाई जाएगी। बाद में सेना के एक दूसरे सौदों को भी इसी नीति के दौरान लागू किया जाएगा। हाल ही में मुंबई में हुई एक बैठक में फैसला लिया गया ताकि सेना की खरीदारी में स्वदेशी उत्पादों की सीमा को दोबारा तय किया जाए। सेना के लिए टेक्निकल क्लॉथिंग और बेहद ऊंचाई पर इस्तेमाल होने वाले सामान की खरीदारी अगर 50 लाख से कम होगी तो ट्रेड की प्रक्रिया में केवल भारतीय कंपनियों को ही मौका दिया जाएगा। टेक्निकल क्लॉथिंग के लिए बुलेट प्रूफ जैकेट और बुलेट प्रूफ पटका शामिल होगा। वहीं सुपर हाई एल्टीट्यूड पर तैनाती के दौरान इस्तेमाल होने वाले कपड़े, खास तरीके के बर्फ पर चलने वाले जूते, स्लिंग बैग और अंदर पहनने वाले कपड़े वगैरह इसमें शामिल होंगे। अगर खरीद 50 लाख से ज्यादा कीमत की होगी तो सबसे कम बोली वाले कंपनी एल वन कंपनी विदेशी है तो उसे कुछ ऑर्डर का आधा हिस्सा दिया जाएगा। बाकी आधे के लिए उसी कीमत पर भारतीय कंपनियों को सप्लाई करने का मौका दिया जाएगा। अगर ऑर्डर को आधा आधा न किया जा सके तो कभी विदेशी कंपनियों को ट्रेड के बारे में जानकारी देकर के भारतीय कंपनियों से सप्लाई की संभावना तलाशी जाएगी। सेना के उच्च अधिकारी ने कहा है कि ऐसे वातावरण तैयार करने की कोशिश की जाएगी जिसमें सेना साजो सामान की खरीदने में भारतीय कंपनियों को हर तरीके से आगे बढ़ाया जा सकेगा। रक्षा मंत्रालय के आध्यात्मिक निर्भरता के लिए पिछले कई साल में प्रयास किए जा रहे हैं। दिसंबर 2018 में रक्षा मंत्रालय की अध्यक्षता में हुई एक बैठक में सेना के लिए खरीदारी की स्वदेशीकरण को बढ़ावा और विदेशी कंपनियों को विदेशी कंपनियों के बराबर लाने के निर्देश दिए गए थे। सेना खरीदी इस नीति के चरणबद्ध ढंग से बढ़ने का फैसला किया गया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, अयोध्या मामले पर सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई होगी आज, मध्यस्थता के लिए बनाई कमेटी के रिपोर्ट पर होगा विचार। जी हां दोस्तों, अयोध्या मामले पर उच्च न्यायालय ने सुनवाई होगी आज। उच्चतम न्यायालय की संविधान पीठ अयोध्या मामले में मध्यस्थता के लिए बनाई गई कमेटी की रिपोर्ट पर विचार करेगी। अयोध्या मामले के लिए बनाई गई सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ ने मुख्य न्यायाधीश Ranjan Gogoi, justice S A Bobde, justice V Y Chandrachud और जस्टिस अशोक भूषण और जस्टिस अब्दुल नसीम शामिल हैं। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, इजरायली राजदूत का लोकसभा चुनाव को लेकर के बड़ा बयान, बोले अगर भारत में सत्ता बदलती है तो। जी हाँ दोस्तों, इजराइल के राजदूत रान मलका ने कहा है कि भारत और इजराइल के बीच सहयोग तेजी से बढ़ रहा है और सरकार में बदलाव होने पर भी द्विपक्षीय संबंधों पर कोई असर नहीं पड़ेगा। उन्होंने कहा है कि दोनों देशों के बीच राजनीतिक संबंध साझा मूल्यों और दृष्टिकोण पर आधारित है और आने वाले वर्षों में दोनों देशों के बीच सहयोग और बढ़ेगा। मीडिया के बातचीत में दौरान उन्होंने कहा है कि अगर राजग गठबंधन लोकसभा चुनाव में सत्ता बरकरार रखने में विफल रहता है तो दोनों द्विपक्षीय संबंधों पर कोई असर पड़ सकता है। उन्होंने कहा है कि मुझे कोई कारण नहीं दिखता कि इसे क्यों बदलना चाहिए। यह दो देशों के बीच का रिश्ता है, यह रिश्ता बढ़ रहा है और आगे बढ़ता है रहेगा। सत्ता में कौन है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। जी हां दोस्तों, मलका इजराइल के इकहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा है कि दोनों देश विभिन्न क्षेत्रों के संबंधों को और मजबूत बनाने के लिए काम कर रहे हैं। आपको बता दें कि पिछले साल दीपावली पर भारत को इजरायली प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने भारतीयों को ध्यान और अपनी ओर खींचने के लिए विशेष अनोखी बधाई दी थी। बधाई में भारतवासियों के साथ विशेष रूप से अपने दोस्त प्रधानमंत्री मोदी का जिक्र किया था, लेकिन खास बात यह थी कि इस जिक्र में सिर्फ अंग्रेजी में ही नहीं बल्कि भारत की राष्ट्रभाषा हिंदी में भी था। बेंजामिन नेतन्याहू ने भारत को बधाई देने के लिए हिंदी का इस्तेमाल किया। इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने हिंदी में ट्वीट करके दिया था। इजराइल के ओर से की गई बयान में उन्होंने कहा था कि मैं अपने दोस्त प्रधानमंत्री मोदी और भारत के लोगों को दीपावली की शुभकामनाएं देता हूं। रोशनी के इस चमकदार त्योहार से आपको और समृद्धि मिले, हमें बेहद खुशी है। अगर आप इस ट्वीट पर उत्तर देते हैं तो उस शहर के नाम और अपने जगह का त्योहार का भी नाम आप बता सकते हैं। जी हां दोस्तों, बेंजामिन नेतन्याहू ने इसी पोस्ट को अंग्रेजी में भी ट्वीट करते हुए कहा था। बेंजामिन नेतन्याहू ट्वीट, ट्वीट करके कहा था कि बीबी मेरे दोस्त, दीपावली की बधाई के लिए आपका शुक्रिया। प्रत्येक वर्ष वो भारत के सीमावर्ती इलाकों में जाते हैं और अपने जवानों को आश्चर्यचकित करते हैं। इस वर्ष भी वे अपनी बहादुरी जवानों के साथ बहुत कुछ समय बिताएंगे। उस जवानों के साथ समय बिताने वाले खास आप हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं आपके साथ उस यादगार तस्वीर को भी साझा कर रहा हूं। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इजरायली भाषा में भी यह ट्वीट करके जवाब दिया था।